Hello dear students, welcome to ATP star Kota. कैसे हैं आप सब? होपिंग that आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो यार बुल्सआई सीरीज कैसी लग रही है आपको? बढ़िया लग रही है, मस्त लग रही है? तो यार देखो, उसी में आज आपके लिए जो अमेजिंग कॉन्सेप्ट हम लोग लेकर आए हैं वो है रीअरेंजमेंट ऑफ कैटायन। और रीअरेंजमेंट का ट्रिक भी मैं आपको बता दूंगा कि भाई कहाँ पे होगा कहाँ पे नहीं होगा, तो टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं, मैं हूं ना आप सभी के साथ। तो यार देखिए, ये जो पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट है रीअरेंजमेंट ऑफ Carbocation, पहली चीज तो रीअरेंजमेंट का मतलब क्या है? रीअरेंजमेंट का मतलब ये है कि Carbocation बना इनिशियली कहीं पे था, लेकिन वो वहां से कहीं और मूव कर गया। तो जब Carbocation कहीं से मूव कर जाता है, यानी पॉजिटिव चार्ज शिफ्ट हो जाता है, उस प्रोसेस को बोला जाता है रीअरेंजमेंट। तो रीअरेंजमेंट का मतलब समझ में आया, when the positive charge moves from one position to the adjacent position, उसको बोलते हैं रीअरेंजमेंट होना। नाउ सवाल ये आता है कि रीअरेंजमेंट होगा कि नहीं होगा, how to check it and when to check it. तो पहली चीज मैं आपको बता देता हूं, ऑलवेज चेक, ऑलवेज चेक, हमेशा चेक करिए कि भाई रीअरेंजमेंट होगा कि नहीं होगा। समझ रहे हो क्या? यानी जब जब Carbocation बनेगा आपको चेक करना होगा। अब सवाल आता है कैसे भाई, how to check? तो चेक करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। जहां पे भी पॉजिटिव चार्ज बने उसके इमीडिएट लेफ्ट में और इमीडिएट राइट में देखो, ये ट्रिक का यूज करना, मजा आएगा आपको। इमीडिएट लेफ्ट में और राइट में अगर आप चेक करोगे तो आपको दिख जाएगा कि क्या इमेजिन करना उसके बाद प्लस चार्ज इमेजिन करना, एक बार लेफ्ट में एक बार राइट में, और आपको अपने आप सवाल का जवाब मिल जाएगा कि यार रीअरेंजमेंट होना चाहिए क्या। तो आपको खुद दिख रहा है कि भाई लेफ्ट में अगर ये चला गया तो इसका डिग्री इंक्रीज हो जाएगा, अल्फा हाइड्रोजन इंक्रीज हो जाएगा और स्टेबिलिटी बढ़ जाएगा। तो ऑलवेज चेक फॉर रीअरेंजमेंट, जिसके लिए आपको इमीडिएट राइट और इमीडिएट लेफ्ट में देखना है, और अगर स्टेबल पोजीशन है तो रीअरेंजमेंट will take place. तो यहां पे आपने देखा रीअरेंजमेंट बिल्कुल होगा because left में जो कैटायन है वो पहले से ज्यादा स्टेबल हो सकता है। Now the question is कैसे होगा भाई? तो हाउ का मतलब पता लग गया, कैसे, मतलब कैसे चेक करते हैं, when always check करना है, कैसे चेक करना है वो अब कैसे हो रहा है वो देखना है आपने को। तो देखो पॉजिटिव चार्ज जब यहां से यहां जाएगा वो तभी जाएगा जब लेफ्ट वाले कार्बन से कोई ना कोई एटम निकलेगा, कोई ना कोई बॉन्ड टूटेगा। आप देख सकते हो इस पर्टिकुलर कार्बन पे छोटू अवेलेबल है, दो मिथाइल्स अवेलेबल है। अब इसमें से कौन शिफ्ट होगा? तो इसमें हाइड्रोजन के शिफ्ट होने के चांस सबसे अधिक है। हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन पेयर लेके यहां से निकलेगा। ये हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन है, ध्यान रखिए, जो शेयर्ड है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स को लेके निकलेगा यहां से और निकल के यहां चला जाएगा बगल में। तो आपने देखा कैसे हाइड्रोजन यहां से निकलता है और हाइड्रोजन के निकलने की वजह से यहां प्लस चार्ज आता है और इस पर्टिकुलर पॉइंट का प्लस चार्ज खत्म हो जाता है because hydrogen यहां से दो इलेक्ट्रॉन दे दिया।
तो आपने देखा कि हाइड्रोजन के शिफ्ट होने के इस प्रोसेस को हम लोग नाम देते हैं one two hydride shift. Hydride shift का मतलब क्या है? Hydrogen will be removed in the form of H minus. H minus के फॉर्म में वो शिफ्ट हो रहा है, है ना। वन टू का मतलब ये है कि जो ये प्रोसेस हो रहा है ये एडजेसेंट कार्बन्स पे हो रहा है, अगल बगल में हो रहा है, हेंस इसको बोला जाएगा वन टू शिफ्ट। अब यहां पे प्लस आ गया, क्या रीअरेंजमेंट दोबारा हो सकता है? चेक कर लो। एज you can see अब इसके बाद कोई भी ऐसी पोजीशन नहीं है जहां प्लस आने से स्टेबिलिटी बढ़े। तो रीअरेंजमेंट एक के बाद, मतलब एक से ज्यादा बार भी हो सकता है, लेकिन हर स्टेप में क्या होना चाहिए? बेनिफिट होना चाहिए, है ना। तो यहां पे इस स्टेप में बेनिफिट हो रहा है और रीअरेंजमेंट हो गया। ये होता है वन टू हाइड्राइड। हमारे सिलेबस में जो मेन शिफ्ट्स हैं वो वन टू हाइड्राइड है और वन टू मिथाइल है, बाकी और भी होती, लेकिन हमारे सिलेबस में दो ही है। तो आपने देखा किस तरीके से रीअरेंजमेंट चेक करते हैं। और हाइड्राइड शिफ्ट, तो अगर हाइड्रोजन अवेलेबल है तो आप क्या करोगे? हाइड्राइड शिफ्ट करोगे। If hydrogen is available do the hydride shift. तो जैसे यहां पे देख लो इस एग्जाम्पल को, वीडियो को पॉज करके ट्राई करो, चेक करो रीअरेंजमेंट के बाद क्या बनेगा। ये जो ट्रिक बताया उसका यूज करो directly and just do it. करो जल्दी से, वीडियो को पॉज करो, ट्राई करो क्या होगा इसमें। Yes, I think you can already see कि भाई यहां से इस पॉइंट पे अगर प्लस आए तो बहुत अच्छा होगा। तो हाइड्रोजन यहां से निकलता है और अपना इलेक्ट्रॉन से भरी हुई बोरी को वहां पे रख देता है, जिस कारण यहां प्लस आता है और दूसरी पोजीशन से प्लस गायब हो जाता है। तो rearrangement will take place for sure. आइए देखते हैं अब इससे आगे वन टू हाइड्राइड शिफ्ट आप देख चुके हो। अब हम अगले प्रकार के शिफ्ट की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे अब इसमें शिफ्ट चेक करना है। चेक करने का मेथोडोलॉजी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं बच्चों, क्या होता है यहाँ पे। हाँ, आपने देखा कि यार ये पोजीशन सुंदर है, बड़ी अति सुंदर है। यहाँ पे अगर प्लस चार्ज आ जाए तो इसकी डिग्री बढ़ जाएगी, स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, लेकिन वहां तक जाने के लिए भाई किसी को रास्ते से तो हटना पड़ेगा। अब यहाँ पे छोटू अवेलेबल नहीं है, जिस कारण यहां से कोई भी एक methyl, one of the methyl will shift. तो मिथाइल जो है वो अपना इलेक्ट्रॉन पेयर यानी माइनस को लेके यहां बगल वाले एटम पे चला जाएगा, जिसको हम क्या नाम देंगे, one two methyl shift. C S three will be removed in the form of negatively charge species. अब ये रिमूव होने के बाद यहां पे क्या होगा, यहां पे मिथाइल आएगा और इस पॉइंट पे क्या आएगा, प्लस चार्ज आएगा। बात समझ में आई क्या? बस अब इसके बाद further shifting will not take place. तो आपने देखा दो तरह का शिफ्टिंग होता है, वन टू हाइड्राइड होता है, वन टू मिथाइल होता है, ठीक है। उसके अलावा ये काफी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, काफी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है। इसमें आपको चेक करना है कि रीअरेंजमेंट कितनी बार होगा। होगा तो सही, लेकिन होने के बाद क्या बनेगा। वीडियो को पॉज कीजिए, ट्राई कीजिए, देखते हैं किस किस का सही आता है। ट्राई दिस प्रॉपरली कि रीअरेंजमेंट यहां पे होगा या नहीं होगा, होगा तो कहां क्या बनेगा। Think about it, pause the video. मैं हमेशा बोलता हूं सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलता है, साथ में इन्वॉल्व होना पड़ता है। तो जो भी चीज़ें मैं बताऊं कराऊं, नोट्स बनाओ, कोशिश करो, तभी सीखने को मिलेगा।
यस एवरीवन, ट्राई कीजिए सभी प्रॉपरली। देखिए भाई यहाँ पे रीअरेंजमेंट हो जाएगा और रीअरेंजमेंट होने के बाद फाइनल जो बनेगा, यहाँ पे दो बार शिफ्टिंग होगा, दो बार शिफ्टिंग होने के बाद इधर प्लस आएगा, यहाँ पे पीएच, यहाँ पे पीएच, दो बार शिफ्टिंग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोनों बेंजीन के साथ वो क्या करेगा, रेजोनेंस। तो अल्फा हाइड्रोजन तो कम हो रहे हैं, लेकिन रेजोनेंस हो रहा है ना, तो resonance is a more important factor than hyper conjugation. Hyper conjugation से वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बात समझ में आ रही है क्या सभी को? यस। तो भाई ये पर्टिकुलर बात है, रीअरेंजमेंट का फंडा ये होता है। तो कोई भी क्वेश्चन आप इस बेसिस पे देख, देख सकते हो हमेशा कि रीअरेंजमेंट होगा या नहीं होगा। मैं आप सभी को बता देता हूँ, प्रैक्टिस शीट जो है बहुत सारी अपलोड की गई है ATP STAR ऐप पे और वेबसाइट पे, फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेसिबल है आपके लिए। तो आप ऐप को डाउनलोड करें आज ही, है ना, और वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते, वहाँ से आप ये शीट्स को डाउनलोड कर सकते हो। वैसे भी उसमें मटेरियल कॉन्टिन्यूसली अपलोड होता रहता है, तो ऐप का बहुत आप you know use कर सकते हो। उसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं तो आ, आप सभी का प्यार सपोर्ट बहुत ज़रूरी है भाई। तो हर वीडियो पे जो भी ये वीडियो आए लाइक्स पूरे होने चाहिए, है ना, फुल पावर होने चाहिए। तो यार कर देना और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, बहुत ज़रूरी होता है यार, मोटिवेशन मिलता है उससे कि स्टूडेंट्स को कंटेंट पसंद में आ रहा है। और कमेंट सेक्शन में बता देना कि भाई कंटेंट कैसा लग रहा है, प्लस नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक से आप सभी को चाहिए। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए तैयारी करते रहिए। Bye bye, take care and love you all.